नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Ram Pandey और स्वागत है आप सबका मेरे एक नई वीडियो में। हर एक लोग का ख्वाब होता है कि भाई वो करोड़पति बन जाए। एक रिक्शा चलाने वाले से लेकर के एक छोटी मोटी जॉब करने वाला, एक छोटा मोटा बिजनेसमैन, हर लोग का ख्वाब होता है कि भाई वो करोड़ों में खेले, करोड़पति बन जाए। उसके पास जब वो रिटायर्ड हो, जब बूढ़ा हो, तो उसके पास कुछ ह्यूज अमाउंट रहे ताकि वो अपने फ्यूचर के लिए, अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए कुछ कर सके। और इतना अमाउंट एक साथ इकट्ठा करना थोड़ा सा मुश्किल काम है, लेकिन अगर आप छोटा-छोटा investment करते हैं, छोटा-छोटा सेविंग करते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप पर डे सिर्फ तैंतीस रुपये बचाते, चौंतीस रुपये बचाते हैं, पर डे की सेविंग की बात कर रहा हूं सर। अगर एवरी डे आप सिर्फ थर्टी फोर, थर्टी फाइव रुपीज आप सेव करते हैं तो महीने के वो लगभग एक हजार रुपये के करीब हो जाएंगे। और महीने के अगर एक हजार रुपये आप बचा लेते हैं तो वो आपको कुछ साल में करोड़पति बना देगा। आज हम एक ऐसे Mutual FUND की बात करें जहां पे आप पैसे को इन्वेस्ट करके सिर्फ एक हजार पर मंथ का sip करके आप करोड़ों रुपए उसे बना सकते हैं। उसके A to Z fundamental analysis करेंगे, क्या मेरिट है, क्या डिमेरिट है, यहां पे पैसे के इन्वेस्ट करने चाहिए, किनको इन्वेस्ट करने चाहिए, किनको पैसे इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए, इनका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई किया है, कौन से सेक्टर्स जहां पैसे इन्वेस्ट हो रहे हैं, और सारे रेशियो एनालिसिस पे भी हम लोग बात करेंगे। लास्ट में हम लोग sip कैलकुलेटर के थ्रू भी देखेंगे कि भाई आपका पैसा कितने समय में कितना बन जाता है इन्फ्लेशन को डिडक्ट करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग इस फंड के हम लोग इस फंड के सबसे पहले बात करेंगे कि भाई इसके रिटर्न्स। देखो रिटर्न सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपको रिटर्न्स पता चल जाते हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि भाई ये Mutual FUND किस तरह के परफॉर्मेंस करेगा। तो जब रिटर्न्स की बात करें तो एक साल के अंदर लगभग चालीस पॉइंट सेवन परसेंट का रिटर्न्स बना के दिया है, यानी लगभग इकतालीस परसेंट का रिटर्न्स इसका एक साल के अंदर है। तीन साल का रिटर्न्स इसका अगर देखें हम लोग तो लगभग छब्बीस साढ़े छब्बीस परसेंट करीब इसका तीन साल का रिटर्न्स है। और पांच साल के रिटर्न्स की बात करें तो लगभग बीस परसेंट का रिटर्न्स बना है। आप अगर पांच साल, तीन साल और एक साल के रिटर्न्स को देखेंगे तो कंसिस्टेंटली, कंटिन्यूसली ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में अपना रिटर्न्स बना के दे रहा है। इसका ये मतलब है कि इसकी जो मैनेजमेंट है फंड मैनेजमेंट और जो कंपनी Mutual FUND कंपनी है वो एक अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, अपनी पोर्टफोलियो को बेस्ट तरीके से डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रही है और की है ताकि वो रेगुलर और कंटिन्यूसली एक अच्छा रिटर्न्स बना के दे सके। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे कि इस फंड में कौन से इसके टॉप सेक्टर्स है जहां पे होल्डिंग है। तो आपको देखने को मिल रहा है कि टॉप सेक्टर्स की जो इसकी होल्डिंग है वो क्या है भाई, आपको सबसे मेन चीज finance सेक्टर्स में टॉप होल्डिंग मिल रहा है इसको। finance सेक्टर में लगभग 25%, टोटल 25% करीब टॉप सेक्टर में पैसे को क्या कर रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है। हेल्थ सेक्टर में 9%, ऑटोमोबाइल्स में 8%, सर्विस सेक्टर में 8% और एनर्जी में लगभग 7.77 यानी कि लगभग 8% करीब इसने पैसे इन्वेस्ट किए। हम जब भी बात करते हैं तो सेक्टर्स होल्डिंग की क्यों बात करते हैं, क्योंकि आप किसी पार्टिकुलर कंपनी की, हो सकता है कि उस सेक्टर में कोई पार्टिकुलर कंपनी चल जाए, तो क्या होल सेक्टर चलेगा कि नहीं चलेगा। पांच इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हमने लिया है जहां पे finance, बैंकिंग के बिना काम अधूरा है और बैंकिंग का काम इतना जबरदस्त, इतना फॉरवर्ड और इतना शार्प तरीके से इंप्रूव हो रहा है। हम टोटली बैंकिंग पर डिपेंड है, अब कोई पैसा लेके चल नहीं रहा है सर। ऑलवेज हर चीज के लिए आप किस पे डिपेंड है, बैंकिंग सिस्टम में। एक दिन अगर बैंक बंद हो जाता है तो सोचिए त्राहिमाम त्राहिमाम हो जाती है। अब बात करेंगे हेल्थ की। हेल्थ सेक्टर किसी से छुपा नहीं है, वो कितना इंपॉर्टेंट हमारे लिए। ऑटोमोबाइल्स, हाँ, हर लोग को फोर व्हीलर चाहिए, ट्रक चाहिए, बस चाहिए, बिना उसके काम चलने वाला नहीं है, चाहे अभी हो या कल हो। सर्विस सेक्टर्स की बात करें तो जितने भी सर्विस सेक्टर्स हैं, चाहे वो आपको टेलीकॉम कंपनी हो या बाकी जो भी सर्विस सेक्टर है जहां पे आपके पैसे इन्वेस्ट हो रहे हैं, एनर्जी, वहां पे पैसे इन्वेस्ट हो रहे हैं। ये ऐसे पांच सेक्टर्स हैं जिनका फ्यूचर ग्रोथ जबरदस्त है और आपके पैसे को जबरदस्त ग्रोथ यहाँ पे वो क्या कर सकता है, दिला सकता है। इसके अलावा इसके अगर हम लोग बात करें मार्केट कैप्चरिंग का, तो इसके जो पोर्टफोलियो देख करके, जो पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन है उसको देख करके आपका दिल खुश हो जाएगा सर। यहां पे जो मार्केट कैप्चरिंग है, लार्ज कैप में 42% करीब, मिड कैप में आपको 39% करीब और स्मॉल कैप में फोर्टी, 14% करीब। ये जो इसका डाइवर्सिफिकेशन है, कमाल का डाइवर्सिफिकेशन है सर। आपको रिटर्न और रिस्क को इस तरीके से बैलेंस किया है कि आप कहोगे वाह क्या जबरदस्त है भाई। रिटर्न और रिस्क दोनों को क्या किया है, बहुत मीजली में किया। लार्ज कैप जहां पे आपको टॉप 100 कंपनी में आपके पैसे जाते हैं, मिड कैप जहां पे आप 200 कंपनी और स्मॉल कैप में उसके ऊपर।
तो आप एज्यूम कर सकते हैं कि भाई सबसे ज्यादा रिस्क फ्री, क्योंकि इसमें स्मॉल कैप में पैसा कम इन्वेस्ट हुआ है लेकिन 14% इन्वेस्ट हुआ है, तो इस तरीके से बैलेंस करने की कोशिश किया गया कि लॉन्ग टर्म में आप पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो लॉन्ग टर्म के साथ साथ मान लीजिए वो शॉर्ट टर्म में भी पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि 15 साल, 20 साल, 10 साल, वो बंदे भी यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये लार्ज कैप और मिड कैप का कॉम्बिनेशन जबरदस्त बना के दिया है। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं कि पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप 30 साल 25 साल ना करके आप क्या कर सकते हैं, 15 साल, 12 साल, 10 साल के लिए भी आप इस पे पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपके पोर्टफोलियो को जबरदस्त बना करके इसने दिया है। इसके अलावा हम लोग बात करें इसके कुछ बेसिक और फंडामेंटल की, तो कुछ हमारे अबाउट फंड की बात बात करें। फंड, क्योंकि जब तक आप फंड के बारे में जानेंगे नहीं तब तक सारे काम अधूरे हैं। हाँ, अबाउट फंड की बात करें तो फंड साइज हमारा लगभग 3185 करोड़ करीब है, बहुत अधिक फंड साइज नहीं है। हाँ, लेकिन ये फंड भविष्य में जबरदस्त होने वाला है। फंड साइज छोटा होने का मेन जो बेनिफिट है कि जो आपका जो फंड मैनेजर है वो पूरी तरीके से फुल इफिशियंसी के साथ आपके फंड को मैनेज करने में लगेगा, ताकि अधिक से अधिक रिटर्न्स बना के दे और आपको उसमें पैसे और अधिक से अधिक लोग इन्वेस्ट करें। एक्सपेंस रेशियो 1 के नीचे है, 0.77% के करीब है। एज लंबा एज के घोड़ा है भाई, 11 साल इसने मार्केट में बिता चुका है। शार्प रेशियो 1 से ऊपर है, ग्रीन में है, कोई दिक्कत नहीं है। अल्फा अपने जो बेंचमार्क है उसको बहुत अधिक मार्क से बीट किया है, यानी जो बेंचमार्क का रिटर्न है उसे बहुत अधिक रिटर्न्स बना के दिया है इस फंड ने। और एनवीए की बात करें, नेट एसेट्स वैल्यू की बात करें, पर यूनिट प्राइस की बात करें, वो हमारा है 117, यानी 117, बहुत अधिक इसकी अभी देखिए मैं जब भी बात करता हूं, आप अगर 1000 रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो आपको लगभग 10 यूनिट मिल जाए, 9 यूनिट मिल जाए। आप इतना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, 9 यूनिट मिल जाए, क्योंकि उसका जो बेनिफिट, जो मजा है ना, 9 यूनिट मिल जाता है और 2 यूनिट मिलता है, थोड़ा सा देखने में और करने में थोड़ा सा फर्क आता है। आप इसकी अगर बात करें, हम लोग, अ, SIP कैलकुलेटर के थ्रू देखें तो देखिए आप अगर 1000 इन्वेस्ट करते हैं, अगर उससे 90% का भी करीब बनाता है 27 साल के लिए, तो आपको लगभग 1 करोड़ के ऊपर हो जाएगा। तो आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। आप 25 साल के लिए, 20 साल के लिए कर सकते हैं, 18 साल के लिए कर सकते हैं, 15 साल के लिए कर सकते हैं। तो आपका 2 लाख लगभग आपको क्या होगा, 10 गुना पैसा बना के दे देगा, 5 गुना पैसा बना के दे देगा 20 साल के अंदर। देखिए है ना, आपको कितना गुना, लगभग 15 गुना पैसा बना के दे दे रहा है 20 साल के अंदर। तो आप शॉर्ट टर्म के लिए भी इसको पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये लार्ज कैप और मिड कैप का दोनों का एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है। इसके फंड की बात करें भाई, फंड क्या है, तो फंड का नाम है हमारा Bandhan core equity fund, Bandhan core equity fund इस फंड का नाम है जहां पे आप अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब दबा के कर दिया करिए सर, क्योंकि इस तरह के कंटेंट जबरदस्त मिलने वाले हैं आपको और दिल खुश हो जाएगा सर। मस्त एक से एक मैं आप लोग के लिए Mutual FUND हो चाहे sharemarket हो, अलग-अलग मैं न्यूज़, अलग-अलग मैं अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे देता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।